आज सीवान के सराणाले गेट पर सीवान सा कारिता सूता मिल करम चार जीओने के लोग अपने एक दिवसी धर्णा पर बैठे अपनी मुख मांगो को लेका या कारिकरम सच्यू लाल महम्मद मिया अध्यक्ष प्रिंस उपाध्याय के नितुत्र में की गई सूता मिल यूनियन के अध्यक्ष हैं और यहां के दुमधूर है उन लोग वेतन भुगतान के लिए हम धर्ना पर बैचा कि इनका जल शल भुगतान किया जाए और अभिलम मिल को चालू किया जाए कोई और इंड़स्ट्री बैठाय जा लेकिन चालू किया जा और इन लोगों नहीं कहीं रुजगार दिया जाए इनके बच्चे और यह लोग भुखे ना मरें किस्टर से लगाई लगार रहे हैं कई दिनों से बाद मुगदा उठाय जा रहा है ति यहां पे लोकल परतनिदी हैं जन्ता के वो नहीं सुन देखे यहां के जन्ता के जो भी परतनिदी है नहीं सान्सद हुय या विधायक हुए विघास के चक्कर में लगें हुए यहां तक आज से एक से सल्क भू गईया हम तक कभी मजदूरों का उन्होंनों हाल चाने उठावना ही इस चिला में उसी बेरोजगार इवागों को ही रोजगार दिलाने की बात ही यहाँ का सांसत पैसा लूट कर लेया के दूसरे पर देशों में लगाई और यहीं रोजगार दीजिए मैं चिवान सूता मिलकें मैंटे सिंशार के पोस्ट पर कारियर था यहार सरकार ने हमें अन्हीं सथियाती में पॉइंट पर सर्फे भेजा यहाँ इस मील का वलो भात में एरेक्शन हुआ मील चालू हुआ पुड़क्शन में आया पुचारू रूप के शाप कल ना हुए हम लोग किस मांगों को लेकर बैठे हुए है कि सन 2000 से यह द्रफ्ता को अभोसित बंद कर दिया गया और भोसित बंद करने के बाद नहाज तक एक पैसा हमको संखा मिला हम भुख मरी के कगार पर हैं हमारे बच्चे भूखों मर रहे हैं और हम जहां भी जाते हैं यहां के सेत्रिय विदायक, MLA, MP के पास उनसे भी अपना प्रसानी का चुक है हम लोग लेकिन हम लोग पर मतलब इस दूखी है कि हम लोग को जीना तुरबर हो गया है हमारा नाम गोरख नाथ शिंग है मैं इस मिल में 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 इंचार्ज के पोर्ष पर काम करता था